हेलो भाई लोग, तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में प्रयागराज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और लाइक करना। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रयाग भारत का एक बहुत ही प्राचीन शहर है। वैदिक काल से ही इसका बहुत महत्व रहा है। तब से युग परिवर्तित होते रहे, परंतु प्रयाग का वर्चस्व निरंतर बना रहा। इसका दूसरा नाम इलाहाबाद है। लोगों की ऐसी मान्यता है कि यहाँ की धरती इतनी पवित्र है कि देवतांगना स्वयं यहाँ के आकर निवास करते हैं। मुगल काल से सम्राट अकबर ने प्रयाग का नाम परिवर्तित करके इलाहाबाद रखा था, अर्थात इलाहाबाद ईश्वर का घर रख दिया था। धीरे धीरे प्रायोगिक रूप में इसका नाम इलाहाबाद पड़ गया। वैदिक काल से ही प्रयाग की धरती हिंदुओं के लिए पूजनीय रही है। तीन महानदियों में गंगा, यमुना और सरस्वती का संगम यहीं पर हुआ है। किसी भी पवित्र कार्य के लिए यहाँ एक पवित्र जल होना अनिवार्य माना जाता है। श्रद्धालुओं का मानना है कि संगम में स्नान करने पर मनुष्यों के समस्त पाप धुल जाते हैं। यहाँ तक कि मनुष्यों की अस्थियाँ यहाँ पर विसर्जित की जाती हैं। यहाँ इसी मान्यता पर आधारित है कि मनुष्य को पूर्ण शुद्धि यहीं से प्राप्त होती है। वैदिक काल में यह धरती ऋषियों मुनियों के लिए प्रमुख तीर्थस्थल रही है। आज भी कार्तिक मास की पूर्णिमा को लाखों की संख्या लोगों में एक साथ संगम में स्नान करने के लिए एकत्रित होते हैं तथा यहाँ के पवित्र जल में डुबकी लगाते हैं। कुंभ मेले में तो देश विदेश से करोड़ों लोग पवित्र गंगा नदी की पवित्र जल में स्नान करने के लिए एकत्रित होते हैं। देश विदेश के करोड़ों लोग पवित्र गंगा नदी के पवित्र जल में स्नान करने के लिए एकत्रित होते हैं। देश विदेश के महापुरुषों एवं विद्वानों का संगम यहाँ पर देखने को मिलता है। प्रयाग की धरती भारतीय संस्कृति और आधुनिक सभ्यता का गौरव केंद्र है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भी प्रयाग अर्थात इलाहाबाद का महत्वपूर्ण स्थान है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू आदि शीर्ष नेताओं ने शहर का प्रमुख राजनीतिक केंद्र रहा है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिता मोतीलाल नेहरू यहाँ के प्रसिद्ध वकील थे। बाद में जैसे जैसे ये गांधी जी के संपर्क में आए, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के प्रति इनकी दिलचस्पी बढ़ती गई। यहाँ की धरती ने अनेक महापुरुषों को जन्म दिया। इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्राचीन काल से ही शिक्षा का प्रमुख केंद्र रहा। यहाँ से निकलने वाले छात्र आज भी अंततः महत्वपूर्ण पदों पर आसीन हैं। विश्व का अब तक का एकमात्र शहर है जिसने किसी देश को 4 प्रधानमंत्री दिए हैं। इस सदी के महानतम सितारे अमिताभ बच्चन आज भी इस शहर पर गर्व करते हैं। उन्होंने प्रयाग में जन्म लिया। हिंदी साहित्य के विकास में प्रयाग का महत्वपूर्ण योगदान रहा। यह अनेक महान कवियों एवं साहित्यकारों की कार्यस्थली रह चुका है। फलों में यहाँ अमरूद विश्व प्रसिद्ध है। हिंदी में यह बोलचाल प्रमुख भाषा है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय देश के सर्वोच्च न्यायालय के पश्चात सबसे अधिक महत्व रखता है। पर्यटन की दृष्टि से अल्फ्रेड पार्क, संगम, कंपनी बाग, आनंद भवन आदि प्रमुख हैं।
यहाँ का रेलवे स्टेशन अंततः विशाल है, जहाँ इसे रेल मार्ग द्वारा देश के सभी कोनों से जोड़ा गया है। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आदि सभी धर्म एवं संप्रदाय के लोग यहाँ पर रहते हैं। इलाहाबाद आज भी राजनीति का प्रमुख केंद्र है। कोई भी राजनेता इसके महत्व को अस्वीकार नहीं कर सकता। सदियों से प्रयाग का वर्चस्व बना हुआ है और हमेशा कायम रहेगा। स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में इसके अतुलनीय योगदान के लिए इसके महत्व को कौन भुला सकेगा। लेकिन यह शहर भी प्रदूषण और गंदगी की चपेट में है, जिससे इसका प्राचीन गौरव खंडित हो रहा है। शहर की आबादी तेजी से बढ़ रही है और जहाँ तहाँ अनियमित ढंग से बस्तियाँ बन रही हैं, जिसके कारण इस प्राचीन शहर का आकर्षण धीरे धीरे लुप्त होता चला जा रहा है। बुद्धिजीवियों शहर आज भी आपराधिक तत्वों की चपेट में है। कई जगह कूड़े के ढेर बिखरे पड़े हैं। प्रशासन और आम लोगों को मिलकर इन सारी समस्याओं को दूर रहने की प्रयास करना चाहिए, ताकि तीर्थराज प्रयाग की धरती सदैव एक पुण्य स्थली बनी रहे। शहरी जीवन अनेक प्रकार की हलचलों से परिपूर्ण होता है। यहाँ भीड़ तथा शोर शराबा अधिक होता है। यहाँ के लोग अत्याधुनिक सुविधाओं का प्रयोग करते हैं। शहरी जीवन आडंबर और सुख सुविधाओं से युक्त है। यहाँ के लोग पश्चिमी होते हैं तथा हर समय व्यस्त रहते हैं। लोगों के पास पड़ोसियों से मित्रता तथा रिश्तेदारों से मिलने का कम समय होता है। हर कोई अपनी चिंता और परेशानियों से घिरा दिखाई देता है। शहर में कुछ लोगों के पास तो जीवन यापन के असीमित साधन होते हैं, परंतु कुछ लोग इतने दरिद्र होते हैं कि उन्हें गंदगी बस्तियों में शरण लेनी पड़ती है। यहाँ एक तरफ आर्थिक दिक्कत तो दूसरी तरफ प्रदूषण और गंदगी भी है। अधिकतर शहर में वायु और ध्वनि प्रदूषण चरम सीमा पर है। लोगों को जल के अभाव का सामना करना भी पड़ता है। फिर भी लोग शहर में रहना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ अच्छे शिक्षा केंद्र, बड़े बड़े अस्पताल, यातायात के आधुनिक साधन एवं मनोरंजन के लिए सभी साधन होते हैं। यहाँ रोजगार प्राप्ति के भी अच्छे अवसर होते हैं। इस प्रकार शहरी जीवन में कुछ आराम है तो कहीं परेशानियाँ भी हैं। प्रयागराज को ईश्वर ने केवल गांव बनाया था, जबकि मानव ने नगर का निर्माण किया। मानव प्रारंभ के रूप में ग्रामवासी ही था, किंतु मानव की आवश्यकताओं और स्वयं को विकसित करने की जिज्ञासा ने शहर को जन्म दिया। आज भी भारत की 70% अधिक जनसंख्या गाँवों में ही रहती है। भारत के गांव छोटे छोटे होते हैं, वन बिजली होती है और न ही जीवन की अन्य सुविधाएं साज होते हैं। सारा गांव अंधेरे और चादर ओढ़े लेता है। सभी कार्य ठप हो जाते हैं, कोई घर से बाहर नहीं निकल पाता।
लेकिन प्रयागराज में सुख की सभी सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। महानगर में रोजगार की सुविधाएं मिलती हैं। यहाँ के बड़े बड़े कार्यकाल होते हैं, जहाँ व्यक्ति अपनी योग्यता अनुसार अधिकारी, क्लर्क अथवा चपरासी बनकर अपना जीवन यापन करता है। हजारों और लाखों लोग दुकानें तथा दूसरे धंधे करते हैं। जिनके पास पूंजी नहीं होती और जो दुकान किराए पर नहीं ले सकते, वे रेहड़ी किराए पर लेकर थोड़ी सी पूंजी से अपने बच्चों का पेट पाल लेते हैं। तभी तो हर वर्ष लाखों की संख्या में गांव के लोग शहर की ओर पलायन करते हैं। महानगर में बहुत से कार्यालय होते हैं। ये विशाल, भव्य तथा बहुमंजिले भावनाओं से स्थित होते हैं। इन भवनों में हजारों की संख्या में कर्मचारी बैठ सकते हैं। शाम को जब कार्यालयों की छुट्टी होती है तो कार, स्कूटर तथा पैदल चलने वालों सड़क पर समुद्र दिखाई देता है। महानगर विद्या प्राप्त करने के साधन प्राप्त करता है। यहाँ कई स्कूल तथा कॉलेज होते हैं। इलाहाबाद जैसे महानगर में कई।